एक पत्नी ने अपने पति की लंबी उम्र के लिए व्रत रखा और फिर उसी दिन उसके पति की कर दी जाती है हत्या। आखिर क्या हुआ था दोस्तों, इस घटना के पीछे की सच्चाई को जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना Bihar के sasaram थाना क्षेत्र के नरैना गांव की है और 18 अक्टूबर 2022 को यह घटना घटित होती है। दोस्तों, 17 अक्टूबर 2022 को करवा चौथ थी और करवा चौथ के अगले दिन यानी कि सुबह सुबह यहाँ पर हाईवे पर एक व्यक्ति की लाश मिलती है और जब वह लाश मिलती है तो गांव के लोगों की नज़र पड़ जाती है। वह लाश गांव के लोग जब उसे देखते हैं तो गांव के लोग पहचान लेते हैं कि यह तो हमारे ही गांव का रहने वाला है, इसका नाम है अमन कुमार। अब गांव के अंदर अफरा तफरी का माहौल मच जाता है कि गांव के एक व्यक्ति को आखिर यहाँ पर मार करके कौन डाल गया। अब गांव के अंदर लोग इकट्ठे होने लगते हैं और यहाँ पर घर वाले भी वहाँ पर पहुँचते हैं, माता पिता और उसकी पत्नी भी पहुँचती है। पत्नी का नाम होता है पूनम सिंह। उनका उसका रो रो कर बहुत बुरा हाल हो जाता है। सड़क पर गिर कर रो कर रो पीट कर वो बुरी तरह से वहाँ पर एक माहौल उसने बनाया हुआ था, यानी कि रो रही थी, गिर रही थी, उठ रही थी, मानो जैसे कि उसका पति मर गया तो उसके जीवन में अब कुछ भी नहीं रहा। लेकिन यह सब फरेब था दोस्तों। अब यहाँ पर बुरा हाल उन लोगों का हो जाता है, पुलिस को बुलाया जाता है और जो लोग होते हैं पुलिस के सामने ही हाईवे जाम कर देते हैं, कहते हैं कि हमें न्याय चाहिए, इसको किसने मारा है, इसकी हमें पूरी यहाँ पर हाँ रिपोर्ट चाहिए और उसको सज़ा होनी चाहिए। अब जैसे लोग हाईवे को जाम करते हैं तो पुलिस उनको समझाती बुझाती है और कहती है कि हम तुम्हारे इस केस को जल्दी ही सॉल्व कर देंगे, तुम चिंता मत करो, लेकिन हमें काम करने दो। आप रोड जाम करोगे तो हम आपके आगे पीछे घूमते रहेंगे और फिर केस को कैसे सुलझाएंगे। तो लोग मान जाते हैं और फिर लोग अपने अपने घर पर चले जाते हैं, पुलिस के ऊपर विश्वास जताते हैं। अब पुलिस उस डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजती है और इंतजार करती है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट क्या आती है। तो यहाँ पर पोस्टमार्टम रिपोर्ट जब आती है तो पुलिस को एक और क्लू मिलता है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में बताया जाता है कि इनका गला दबाकर इनकी हत्या की गई है और इनके पेट में नशीली दवाई मिली है, यानी कि किसी ने खाने के साथ इनको नशीली दवाई मिलाई, पहले तो मिलाकर खिलाई और उसके बाद इसकी गर्दन को घोंटकर मारा गया है। अब यह बहुत बड़ा सबूत पुलिस को मिल जाता है और पुलिस समझ जाती है कि यह काम ज़रूर घर के ही किसी आदमी का है, यह काम बाहर वाले का किसी का भी नहीं है। तो अब क्या होती है, पुलिस उस व्यक्ति के पिता से पूछताछ करती है। पिता कहता है कि साहब, खाना खाकर शाम को अच्छी तरह से सोया था और जब सुबह हमारी आंखें खुली तो हमें खबर मिली कि हमारा बेटा, जिसका नाम अमन कुमार है, वह हाईवे पर मृत अवस्था में पड़ा हुआ है। उसके अलावा हमें कुछ भी नहीं पता। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, जो अमन कुमार होता है वह प्राइवेट कंपनी में जॉब किया करता है हरियाणा के अंदर और उसकी पत्नी का नाम है पूनम सिंह और उसके माता पिता भी उनके साथ रहा करते हैं। ये दोनों पति पत्नी रहा करते हैं और अच्छे से वह परिवार अपना खुशहाल पने से जी रहा है। अब यहाँ पर पुलिस जो उसकी पत्नी होती है उससे पूछताछ करती है तो वह पत्नी बताती है पूनम कि 17 अक्टूबर 2022 को करवा चौथ का व्रत था और मैंने अपने पति से कहा था कि तुम करवा चौथ पर आ जाओ, लेकिन पति को उसकी कंपनी से छुट्टी नहीं मिल रही थी तो वह बार बार कह रहा था कि अब की बार मुझे छुट्टी नहीं मिल पाएगी। लेकिन फिर बार बार पत्नी उस पर जोर दबाव डालती है और उससे कहती है कि नहीं, तुम्हें आना ही पड़ेगा, मैंने व्रत रखा है और इस करवा चौथ के व्रत को मैं किस तरह से खोलूंगी अगर तुम नहीं आओगे तो। अब जो वह पति होता है यानी कि अमन कुमार, अमन कुमार अपनी कंपनी में अपने बॉस से, अपने लोगों से झगड़ा करके और वहाँ से तीन दिन की छुट्टी ले आता है। छुट्टी लेने के बाद अब वह करवा चौथ से तीन दिन पहले ही घर आया था और फिर वह बताती है कि छुट्टी लेकर जब तीन दिन पहले घर आया था तो मैं बहुत खुश थी। करवा चौथ वाली रात मैंने उसके साथ व्रत खोला और शाम को जब हम सो गए तो शाम को पता नहीं क्या हुआ, सुबह हमें खबर मिली कि हाईवे पर उसकी लाश पड़ी हुई है। अब यह बात वह पत्नी बताती है पुलिस के सामने। तो अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, पिता से फिर से पूछताछ की जाती है पुलिस के द्वारा। तो पिता एक बात अजीब सी कहता है। पिता कहता है कि हम सोते तो रोज़ हैं, लेकिन कल रात जब हम सोए थे तो बड़ी गहरी नींद आई थी, वरना रात को मैं जाग करके और घर के इधर उधर देख कर भी सोता हूँ एक बार, यानी कि रात को जब जगता हूँ तो इधर उधर देख करके फिर दोबारा सोता हूँ, लेकिन कल रात तो वह जगा ही नहीं। तो अब यहाँ पर पुलिस को शक तो पहले ही था और अब यहाँ पर पूरा यकीन हो जाता है कि घर के ही किसी व्यक्ति ने खाने के अंदर नशीली दवाई मिलाई है। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, पुलिस को पूनम के ऊपर ही शक था क्योंकि पूनम ही उस घर के अंदर खाना वगैरह बनाने का काम करती है। पुलिस को जब यह पता लगता है तो पूनम की कॉल डिटेल्स पुलिस चेक करती है। तो पूनम एक लड़के जिसका नाम होता है कमलेश सिंह, उससे घंटों घंटों तक बातें किया करती है और वह भोजपुर थाने का रहने वाला है। अब जो पुलिस होती है वह पूनम के ससुर से पूछती है कि यह कमलेश कौन है, तो ससुर बताता है, यानी कि जो अमन कुमार का पिता है वह बताता है कि हम तो किसी कमलेश को नहीं जानते। तो अब यहाँ पर पुलिस के सामने एक और क्लू आ जाता है और फिर उस पत्नी पूनम सिंह और उस लड़के जिसके साथ अफेयर चल रहा था उसका, जिसका नाम होता है कमलेश, उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है। और उनको गिरफ्तार करके उनसे सख्ती से जब पूछताछ की जाती है तो यहाँ पर एक खुलासा होता है। अब यहाँ पर जो पूनम सिंह होती है वह बताती है कि कमलेश से मेरी मुलाकात चार महीने पहले हुई थी और इससे मैं प्यार करने लगी थी। दोनों हम दोस्तों दोनों एक दूसरे से फ़ोन पर बातें किया करते थे और कई बार मैं काम के बहाने बाहर निकलकर इसके साथ संबंध भी बनाया करती थी। अब यहाँ पर क्या होता है, पूनम कहती है कि मैं अपने प्रेमी से अब मतलब झिक चुकी हूँ एक तरह से, उससे मैं बोर हो गई हूँ। अब वह कमलेश की गिरफ्त में है और उससे प्यार करना चाहती है। कमलेश से कहती है कि मैं अब तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ, मैं इस अमन कुमार से बिल्कुल तंग आ गई हूँ, इससे मैं बोर हो गई हूँ, मेरा मन इसके साथ नहीं लगता है।
अब दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, अब जो कमलेश होता है वह इससे कहता है कि बताओ तुम्हें क्या चाहिए। तो पूनम कहती है कि मुझे मेरे जो पति है अमन कुमार, इसकी मौत चाहिए और मैं इससे पीछा छुड़ाना चाहती हूँ। अब यहाँ पर ये दोनों मिलकर के प्लानिंग करते हैं और जो कमलेश कुमार होता है उसका एक दोस्त होता है शिवम, उसको वह अपने साथ मिलाता है और पूनम को नींद की गोलियाँ दे दी जाती हैं और उससे कहा जाता है कि रात को खाना जब बनाओ तो सबके खाने में इन गोलियों को मिला देना, जिससे कि सारा परिवार सो जाएगा और फिर हम इसकी आराम से हत्या कर सकते हैं। वह पत्नी अपने पूरे परिवार के खाने में नींद की गोलियां मिला देती है। सभी लोग सोए हुए थे और उसके पति को भी नींद आ जाती है और फिर अपने प्रेमी और प्रेमी का दोस्त शिवम उसको घर में बुला लेती है और फिर सोते हुए अमन कुमार की गर्दन को दबा दिया जाता है। गला दबाकर उसकी हत्या कर दी जाती है और फिर उसकी लाश को रातों रात उठा करके हाईवे पर डाल दिया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों अब पुलिस के सामने सारी घटना खुल जाती है और पुलिस पूनम से कह रही होती है कि तू वही पत्नी है ना जो हाईवे पर अपनी चूड़ियाँ तोड़ रही थी और ज़ोर ज़ोर से रो रही थी और ऊपर से नीचे गिर रही थी। तो दोस्तों इस तरह से खुलासा हो जाता है। अमन कुमार को मौत के घाट उतार दिया गया उसकी पत्नी की साजिश और उसके पत्नी के बॉयफ्रेंड के द्वारा। तो ऐसे किस्सों में ऐसी ही घटनाएं हुआ करती हैं। अब प्रेम से प्रसंग जो होते हैं आज के ज़माने में सच्चे प्रेम प्रसंग नहीं है। वो ज़माना कुछ और था जब लोग जान दे दिया करते थे। आज के ज़माने में तो प्रेम में लोग जान लिया करते हैं, ना कि दिया करते हैं। बहुत बुरा दौर चल रहा है दोस्तों, सावधान रहें, सतर्क रहें, कभी भी ऐसे चक्करों में ना पड़ें, वरना ज़िंदगी तबाह होने में एक मिनट का टाइम नहीं लगता है। इन फालतू की चीज़ों से दूर रहें और अपने आप का अपना मन जो है उसको परमात्मा के श्री चरणों में लगाएं और उसके बाद देखो जीवन कितना अच्छा होता है। ये तो एक तरह से कहते हैं नरक कुंड होता है, इसमें पड़ना तो बहुत बुरी बात होती है, जीवन कहीं का नहीं रहता। धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का, इस तरह की परिस्थिति बन जाती है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इसको शेयर ज़रूर कर दिया करें और अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।